हलो फ्रैंस आप सभी को मेरा नमस्कार आज हम खस्ता पापड़ी बनाएंगे तो सबसे पहले एक कटोरी हम मैदा लिए हैं देखिए कि इसमें हम आधी कटोरी चावल का आठा ले रहे हैं उसी कटोरी से और आधा चमच हम बैकिंग सोडा लिए हैं देखिए हलका सा इसमें हम मीठा सोडा ले रहें खाने वाला है और इसमें अजवाइन हलका सा हम डाल रहें देखिए स्वाद अनुसार हम नमक डाल दे रहें हैं इसमें और हम 3 समस on 알 डाल रहें इसमें ऐसंर आ कि summar है इसकी सिस्पतर लिए गोरे हुआ रावर पिंसावी चीजय को अच्छे से मिला लेंगे से से मिला लेंगेक सिद्धी आमाइदे में तो पानी डालेंगे इस तरीके से हम इसको अच्छी सामिल हम धाल लिये हैं किसमें अलका सा हर दलपा कुछ ताल सो भी इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके मैदा लगांगे मेधा लगा लिए हैं भी इसको फड़ी देर मस लेंगे और लख देते हैं का तोड़ी सेट जाये 10 मिनट के लिए है इसको और थोड़ा समसल लेते हैं ताकि सौप्ट हो जाए तो और हम असले देखिए बड़ी बड़ी लोई काट लिए हैं हम इस तरह लोई बना ले रहें इसका अब यह सुखाटा हम लगाएंगे हलका सा सुखाटा लगा लिये हैं इसको हम रोटी बराबर बेलेंगे यह देखिए अर यह ढखकन लिए है छोटा सायच का तो आप कोई भी चीज़े सकते हैं इससे हम कट करेंगे यह देखिए इस तरह कट गया है अब इसको इसमें से निकाल लेते हैं हिस्ट्रा यह गे एक के ऊपर ये पटलिश अलाई से आ इस तरह को दवा के डिझाईन बना सकते हैं एक प्रकर थोड़ा साना कि ड़ीजाइन बनाई है यह ताकि तेल में जाने बात निकलेνा इस तरह हम सभी डिजायन बना ले रहे हैं देखिए देखिए एकदम नए डिजाइन बन के रेडी हो रही है तो एक एक करके हम देखिए सभी डिजाइन बना ले रहे हैं यह डिजाइन बन गई है अब इसको हम तेल में छानेंगे इसको हलका साम अब चला दे रहे हैं यह देखिए यह फ्राई हो गया है निकाल दे रहे हैं इसको बनाना है देखिए किस तरह बन रहे हैं मठ्री खस्ता यह खस्ता मठ्री बनके हमारी रेडी हो गई है अगर हमारा तरीका पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक करिएगा शेयर करिएगा सब्सक्राइब करना न भूलिएगा और सभी भाई बहनों को नमस्कार और धन्यवाद